आज हम बात करने वाले हैं mobile से delete hui apps, गेम्स को wapas kaise लाते हैं। आपने एक साल पहले, एक महीना पहले कोई ऐप या गेम डाउनलोड किया था, फिर आपने उसे डिलीट कर दिया। अब उसी ऐप को आपको दोबारा से डाउनलोड करना है, लेकिन उसका नाम आपको याद नहीं है। तो ऐसी सारी ऐप और गेम को आप दोबारा से डाउनलोड कर सकते हैं। इसके लिए आपको प्ले स्टोर को ओपन करना है, ऊपर में अपनी जीमेल की प्रोफाइल पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा मैनेज apps एंड डिवाइस, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा मैनेज, इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर दोस्तों आपके mobile में जितनी भी ऐप इंस्टॉल है वो सारी ऐप यहाँ पर आपको दिखाई देगी। आप देखेंगे यहाँ पर ये इंस्टॉल पर सेट है, आपको यहाँ पर इंस्टॉल पर क्लिक करना है। अब नीचे में आपको एक ऑप्शन मिलेगा नॉट इंस्टॉल, आपको इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर दोस्तों वो सारी ऐप आपको दिखाई देगी जो आपने डिलीट कर दिया है। आपने जीमेल अकाउंट जब से लॉगिन किया है प्ले स्टोर में, तब से जितनी भी ऐप आपने डिलीट की है वो सारी ऐप आपको यहाँ पर दिख जाएगी। इसी तरह से अगर आप गेम देखना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर गेम्स पर क्लिक करना है, तो वो सारे गेम आपको यहाँ पर दिखाई देंगे जो आपने डाउनलोड किए थे, फिर आपने उसे डिलीट कर दिया। इस तरह से दोस्तों आपकी delete app और गेम आपको मिल जाएंगे। जैसे कि यहाँ पर मान लीजिए आपको ऐप नहीं मिल रहा है, तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा नेम, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा रिसेंटली एडेड, इस पर आपको क्लिक करना है। तो रिसेंट में जो ऐप आपने डाउनलोड किया था या गेम, वो आपको यहां पर मिल जाएगा। उस पर आप क्लिक करके दोबारा से ऐप को आप डाउनलोड कर सकते हैं। इस तरह से आप delete app को वापस ला सकते हैं। अब मान लीजिए यहां पर आपको ऐप नहीं मिल रहा है, तो फिर आपको क्या करना है, इसके लिए आपको बैक आना है। यहां पर आपको अपनी जीमेल की प्रोफाइल पर क्लिक करना है। यहां पर आपका जीमेल अकाउंट आपको दिखाई देगा। तो दोस्तों हो सकता है आपने कोई दूसरे जीमेल अकाउंट से ऐप या गेम डाउनलोड किया होगा, तो यहां पर आपको क्या करना है, इस एरो पर क्लिक करना है और दूसरा वाला जीमेल अकाउंट यहां पर सिलेक्ट करना है और वापस से जाकर देखना है, तो आपकी जो delete app है या गेम है वो आपको मिल जाएगा। अगर आपको इस वीडियो से थोड़ी सी भी हेल्प मिली है तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट जरूर कीजिए। वीडियो को लाइक कर देना, शेयर भी कर देना।